चलिए देखते हैं, ये BR_गणित में आकलन है। इसमें दस क्वेश्चन है, दस प्रश्न है, इसमें सब सही सही आंसर बताए हैं। हंड्रेड परसेंट आपका सही होगा। तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन, diksha का आंसर है, diksha एप्लीकेशन वाला। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन बोल रहा है, रश्मि जी ने अपनी कक्षा में बच्चों को गणित का एक प्रदर्शनात्मक काम करने के बाद स्व आकलन करने को कहा। ऐसा करने से बच्चों को किस तरह मदद मिलेगी? आप एक से अधिक विकल्प भी चुन सकते हैं। इसमें कहा गया है कि आप एक से अधिक विकल्प भी चुन सकते हैं। इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा? इसमें option number A, option number B और ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। तो सबमिट पर क्लिक करते हैं। सबमिट करेंगे, देखिए लिख रहा है आपका विकल्प सही है, तो सही हो गया। अब जारी रखेंगे तो दूसरा क्वेश्चन आएगा, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, कार्य अनुसार फीडबैक की मदद से हम कौन सी अवधारणा के सीखने की प्रक्रिया सुधार सकते हैं? आप एक से अधिक विकल्प भी चुन सकते हैं। तो इसमें भी हम एक से अधिक विकल्प चुन सकते हैं। तो इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा? Option number A, option number B और ऑप्शन नंबर सी, यानी कि इसमें सभी सही है। तो चलिए सबमिट पर क्लिक करते हैं। तो देखिए सही है, जारी रखते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन में सीमा जी बच्चों को गुणा करने के अलग-अलग तरीके सिखाना चाहती हैं। इसके लिए उन्होंने बच्चों के सामने तीन तरीके रखे और उनके बारे में चर्चा करने को कहा। क्या यहाँ उन्हें बच्चों के बीच हो रही चर्चा का आकलन करना चाहिए? इसमें बोल रहा है कि आप एक ही विकल्प चूज कर सकते हैं। तो इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि हाँ, क्योंकि इससे उनकी समझ और सोच के बारे में पता चलेगा। तो सबमिट पर क्लिक करते हैं, देखिए सही है, आपका विकल्प सही है। जारी रखते हैं, जारी रखेंगे तो अगला क्वेश्चन आएगा, ठीक है। चौथा नंबर क्वेश्चन में सीमा जी ने बच्चों को उनके गुणा करने के तरीके कक्षा में आगे आकर सबके साथ बांटने को कहा। इसके बाद उन्होंने बच्चों को गुणा करने की प्रक्रिया पर फीडबैक दिया। ऐसा करना उन्होंने क्यों जरूरी समझा होगा? इसमें बोला है कि आप एक ही विकल्प चूज कर सकते हैं। तो चौथा का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि ऑप्शन नंबर दूसरा। दूसरा में प्रक्रिया की समझ के लिए। तो इसको सबमिट करते हैं। सबमिट करें, देखिए आपका सही आंसर हो जाएगा, सही विकल्प हो गया। जारी रखते हैं, जारी रखेंगे तो अगला क्वेश्चन आएगा। अगला क्वेश्चन पांचवा नंबर क्वेश्चन देखते हैं। चार स्कूलों के शिक्षकों ने आकलन करने के कुछ उद्देश्य बनाए। इनमें से कौन से उद्देश्य बच्चों की सोच का गणितीकरण करने के उद्देश्य के साथ सही बैठेंगे? आप एक से अधिक विकल्प भी चुन सकते हैं। तो हम इसमें एक से अधिक विकल्प भी चुन सकते हैं। तो पांचवा का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा और ऑप्शन नंबर चौथा, यानी कि सी और डी। तो सी में दिया है लंबाई मापन की समझ को रोजमर्रा की स्थिति में इस्तेमाल करना, और डी में है लंबाई मापन की समझ को अन्य अवधारणाओं को समझने के लिए इस्तेमाल करना। तो सबमिट करते हैं, देखिए आपका विकल्प सही है, सही हो गया। जारी रखते हैं अगला क्वेश्चन के लिए। छठवां नंबर क्वेश्चन है, स्व आकलन और सहपाठियों के फीडबैक से कक्षा में किस तरह का माहौल बनेगा? आप एक से अधिक विकल्प भी चूज कर सकते हैं, यानी कि एक से अधिक विकल्प हम चुन सकते हैं इसमें। तो छठवां नंबर का सही आंसर हो जाएगा दूसरा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी और ऑप्शन नंबर डी, यानी कि दूसरा और चौथा। दूसरा में है गणित को मज़े के लिए सीखने का, और चौथा है बिना डर के आत्मविश्वास के साथ सीखने का। तो सबमिट पर क्लिक करते हैं तो देखिए आपका विकल्प सही हो गया। जारी रखते हैं अगला क्वेश्चन देखने के लिए। देखिए सातवां नंबर क्वेश्चन है, दिए गए रूब्रिक को देखें, आपके अनुसार इस रूब्रिक में कौन सा स्तर गहरी समझ और दूसरी अवधारणाओं के लिए इस्तेमाल होने वाली समझ के स्तर को दिखाएंगे। आप एक से अधिक विकल्प चुन सकते हैं। तो इसमें एक से हम अधिक विकल्प चुन सकते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सातवां नंबर का चौथा और पांचवा, यानी कि डी और ई। तो डी और ई में कौन है? तीसरा है और चौथा है। ठीक है, तो सबमिट पर क्लिक करते हैं, देखिए आपका विकल्प सही है। फिर जारी रखते हैं तो आठवां नंबर क्वेश्चन आएगा। आठवां आ गया, करुणा जी ने अपनी कक्षा में बच्चों को एक परीक्षा पत्र दिया। इसे हल करने के बाद उन्होंने बच्चों को हर एक सवाल पर हर एक सवाल का हल ब्लैक बोर्ड पर करके दिखाया और उन्हें ही अपने हलों और स्तरों की जांच करके अंक देने को कहा। बच्चों में स्व आकलन करने की क्षमता विकसित करने के लिए आप करुणा जी को इन विकल्पों में से क्या सुझाव देंगे? तो इसमें आप एक ही विकल्प चुन सकते हैं। तो इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि पहला सही आंसर होगा। पहला में बोला है अवधारणा की समझ हल करने और सीखने की प्रक्रिया के बारे में सोचने का मौका दें। तो इसका पहला सही आंसर हो जाएगा। सबमिट पर क्लिक करते हैं, देखिए लिख रहा है आपका विकल्प सही है। जारी रखते हैं अगला क्वेश्चन के लिए। नौवां क्वेश्चन आ गया, कार्य पर फीडबैक, प्रक्रिया पर फीडबैक और स्वनियमित फीडबैक, इन तीनों तरह के फीडबैक देने से बच्चों में गणित सीखने का कौन सा स्वभाव विकसित होगा? तो इसमें बोला है कि आप एक से अधिक विकल्प चुन सकते हैं। तो नौवां का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा और तीसरा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी और सी। बी में है गलतियों से सीखने का और सी में है अपनी सोच के बारे में खुद सोच पाने का। सबमिट पर क्लिक करते हैं, क्या सही आंसर हो जाएगा दूसरा और तीसरा। सबमिट पर क्लिक करते हैं, देखिए आपका विकल्प सही है। जारी रखते हैं। अगला क्वेश्चन दसवां नंबर है, ये अंतिम क्वेश्चन है हमारा इस दस क्वेश्चन के सीरीज का। तो देखते हैं दसवां नंबर क्वेश्चन, आनंदिता जी को आकृतियाँ सिखाने की योजना बनानी थी, इसमें आकलन को किस तरह शामिल किया जा सकता है? तो इसका सही आंसर कौन सा होगा? Option number A, B, C और डी, यानी कि सभी इसमें सही है। सब पर टिक मार के और सबमिट पर क्लिक कर देना है। देखिए लिखे लिख रहा है आपका विकल्प सही है। तो जारी रखते हैं। धन्यवाद। दस क्वेश्चन का सही आंसर हो गया। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।